देश में दिवाली की धूम है गलियां बाजार गुलजार है तो वही पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के P.O.K. में गम और गुस्सा है P.O.K. की अवाम हस्रत भरी नजरों से भारत की तरफ आस लगाए देख रहे कि शायद इस बार की दिवाली का जश्न भारत वासियों के साथ मनाने का मौका मिलेगा अब की बार दिवाली P.O.K. वाली दिवाली पर धमाल भारती सेना का कमाल P.O.K. पर भारत का कब्जा, शेहबाज हक्का भक्का, पोरा पाकिस्तान, P.O.K. लेलो हिंदुस्तान पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मु कश्मीर में लोगों में आकरोश है शेहबाज के खिलाफ लोगों में नाराजगी बढ़ती जा रही है महेंगाई, बेरोशगारी और कानून व्यवस्ता ने लोगों का जीना मोहाल कर रखा है तो वही भारत में दिवाली की तैयारियां जोरो पर है और पाकिस्तान दिवालिया होने की कगार पर है पाकिस्तान के दिवालिया होने का सबसे जादा आसर पियोके पर पढ़ने वाला है जहां महेंगाई, बेरोशगारी, पढ़ाई, दवाई और हर चीज़ की किल्लत बढ़ती जा रही है इस वज़े से पियोके में अक्सर लोगों का हजूम सडकों पर नज़र आता है दिवाली का तेवहार से जहां लोगों की किस्मत के चराग जलने वाले हैं पियोके के लोगों में भी दिवाली के करीब होने से उम्मीदे परवान चढ़ने लगी है P.O.K. की आवाम इस बार दिवाली मनाने की मिन्यते कर रही है और भारत के लोगों के साथ मिलकर दिवाली के जशन में धूम मचाने को लेकर बेकरार है और ऐसे में भारत के लोग भी काफी खुश नज़र आ रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान नाधिकरित कश्मीर जाने की P.O.K. पर भारत काफी इस वक्त से दावा करता रहा है कि P.O.K. भारत का अभिन हिस्सा है P.O.K. पर कब्जा करने की हुंकार भी खूब थी P.O.K. मोदी से लेकर हमिशा राजना सिंग और योगित तक ने भी कहा था कि P.O.K. हमारा था हमारा है और हमारा रहेगा और अब इंडिये सरकार के शीर समंतरी इस बात को लेकर दोरा रहे है कि P.O.K. को पाकिस्तान के जबड़े से छीनना बाकी है तो क्या दिवाली से पहले हिंदुस्तानियों को मोदी सरकार बड़ा तोफा नमाजने वाली है अब आपको बताते हैं कि चुनावी समर के दौरान किसने क्या कहा था चुनावी सरगर्मी के बीच के इंदरी गिरे मंत्री और प्रधान मंत्री ने इंदे मोदी के बहत करीवी माने जाने वाले आमिर्शा ने कहा था कि P.O.K. भारत का अभिन्न हिस्सा है जिसे वापस पाना हर भारती का लक्ष है कॉंग्रेस वाले लालू जी गमंडिया गठवंदन हमें डराता है के पाकिस्तान के पास एटम बॉम है पाक उक्क्यूपाई कस्मिर की बात मत करो भायो बेनो मैं लालू यादवें कंपनी को कहने आया हूँ अरे लालू जी हम तो भाजपावाले है पाकिस्तान के एटम बॉम से नहीं डरते हैं तो वहीं केंद्री रक्षामंत्री राजनास सिंग भी बोले थे कि भारत पियोके पर दावा कभी नहीं छोड़ेगा पर उसे बलपूर्वक भी कभजा नहीं करना पड़ेगा ऐसा इसलिए क्योंकि कश्वीर में विकास को देखने के बाद वहां के लोग खुद ही भारत का हिस्सा बनना चाहेंगे केंद्री विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैशंकर ने अभी जल्दी का था कि पियोके कभी देश से बाहर नहीं था यह हमेशा से देश का हिस्सा रहा देश की संसद में संकल्प पारिठ हुआ की पियो के भारत का हिस्सा है फिर दूसरे लोगों का इस पर नेंतरल कैसे हो गया अब हो जाता है जब घर का मुख्या जिम्मेदार नहीं होता है तो बाहर वाले आकर चीज़ें चुरा ले जाते हैं आपने दूसरे देश को घुसने दिया क्योंकि हमने आजादी के बाद शुरुवाती दिनों में पाकिस्तान से उन एलाकों को खाली कराने की कोशिश नहीं की और ये दुख़द इस्थिती जारी है हाला कि मैं हमेशा कहता हूँ कि आज पियोके लोगों की चेतना में लोटाया है तो वही यूपे के सीम योगिया दितनाथ ने जम्मू कश्मीर में चुनाओ परचार के दौरान कहा था कि पियोके जल्द भारत का हिस्सा बनने वाला है तो ऐसे मैं काश दिवाली से पहले पियोके पर कबज़ा हो जाता तो देश्वासियों के लिए इस से बेतर कोई और तोफान नहीं हो सकता बेरो रिपोर्ट इंडिया नियूज मुंबई से खबर सामने आ रहे जाम मुंबई के तलोजा में दिवाली